अभी तो दिन बीता है, रात अभी बाकी है। अभी तो दिन बीता है, रात अभी बाकी है। ऐसे कैसे हार मान जाऊँ, अभी तो मेरी सफलता से मुलाकात बाकी है। So hey everyone, welcome back to this channel the breathtaker. So आज हम अपनी वीडियो को कंटिन्यू करने वाले हैं एमसीक्यू सीरीज को। This is the part number second. तो आज हम बात करने वाले हैं अकाउंटिंग फॉर Partnership फर्म के बारे में, उस पर जो भी previous year बोर्ड में क्वेश्चंस आए हैं उनकी बात करेंगे। So this is the question number first, इसको देखते हैं। मैं आपको समझा देता हूँ क्वेश्चन बोल क्या रहा है। कह रहे ई एफ जी तीन पार्टनर है, three ratio three ratio two उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है। जी को मिनिमम गारंटी मिली है, मिनिमम प्रॉफिट की मिली है अस्सी हजार रुपये। क्वेश्चन कह रहा है अगर कोई भी डेफिशिएंसी आएगी तो उसको कौन बोन करेगा, ई बोन करेगा। कह रहे हैं भाई नेट प्रॉफिट हुआ है फर्म को तीन लाख बारह हजार रुपये का, डेफिशिएंसी कितनी बोन करेगा ई। ऑप्शन नंबर हजार, चार हजार, आठ हजार, दो हजार। आप कहोगे share of, share of G's, share of G in profit, आप कहोगे बहुत बढ़िया, कितना? आप कहोगे तीन लाख बारह हजार में आप कहोगे कितना शेयर है उसका, दो बटे आठ, ये चार से गए, कितने से गया सात, और कितना बत्तीस, अठहत्तर हजार रुपये। कोई दिक्कत? आपने कहा इसको प्रॉफिट मिल रहा है अठहत्तर हजार रुपये का, बट प्रॉफिट कितना मिलना चाहिए अस्सी हजार रुपये का। कितने का? अस्सी हजार रुपये का। कमी कितने की आई? दो हजार रुपये की। अरे डेफिशिएंसी कितनी आई? दो हजार रुपये की। अस्सी हजार मिलना चाहिए था, मिल रहा है अठहत्तर हजार, तो कमी या डेफिशिएंसी कितने की आई? दो हजार की। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, जो अगर कमी आएगी तो कौन बोन करेगा? ई बोन करेगा। कितनी बोन करेगा यही पूछा था, तो दो हजार बोन करेगा। So this is the question number thirteen, हटा दो इसको। Question number second, pick the odd one out. कह रहे हैं इन चारों ऑप्शन में से जो भी ऑप्शन अलग है वही आपका उत्तर है। मेरे को बताओ रेंट टू पार्टनर किसका होता है? आपको के प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट होता है। मैनेजर कमीशन किसका पार्ट होता है? प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट होता है। इंटरेस्ट ऑन लोन किसका पार्ट होता है? प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट होता है। इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल किसका पार्ट होता है? प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन का पार्ट होता है। This is the right answer. ठीक है, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, आपकी क्वेरी सॉल्व कर दी जाएगी। सो, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। So these are the next questions. ठीक है, पढ़ते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। अगेन 2019-20 में के CBSE बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चंस आए हैं और ऐसा क्वेश्चन आपके टर्म वन में टिका बैठा है। आपकी 98% चांसेस है कि इस टाइप पर एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा ज़रूर। और दूसरा क्वेश्चन जो आपकी गारंटी वाला क्वेश्चन है, जो पिछली ही पिछले क्वेश्चन में भी किया है, उसमें ऐसा क्वेश्चन पार्ट वन में भी कराया था। देखो क्या कह रहा है, मजेदार क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, पक्का ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा।
आप कहोगे ए एंड डी दो पार्टनर है, थ्री रेशियो वन उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, फिक्स कैपिटल ए और डी की, ए की कितनी है तीन लाख रुपए, डी की कितनी है दो लाख रुपए है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दस परसेंट है, प्रॉफिट हुआ है फर्म का बीस हजार रुपए। क्वेश्चन कह रहे हैं डी की कैपिटल पे इंटरेस्ट कितना होगा। देखो मेरे को बताओ interest on A capital, A की कैपिटल पे इंटरेस्ट कितना लगेगा। आप कहोगे तीन लाख उसकी कैपिटल है, किस रेट से, दस परसेंट के रेट से, कितना हो गया तीस हजार हो गया। आप कहोगे इंटरेस्ट ऑन डी की कैपिटल पे कितना इंटरेस्ट लगेगा, आप कहोगे दो लाख उसकी कैपिटल है, दस परसेंट के हिसाब से कितना हो गया बीस हजार हो गया। आप कहोगे टोटल इंटरेस्ट बनता कितना है, पचास हजार रुपये बनता है। पर कह रहे फर्म को तो प्रॉफिट कितने का हुआ है, सिर्फ बीस हजार रुपये का हुआ है। आपको प्रॉफिट कित-, आपको इंटरेस्ट कितना पे करना है, पचास हजार का पे करना है। फर्म हाथ जोड़ने लगी, कह रही भैया भैया इतना प्रॉफिट नहीं है, आप तो पचास हजार रुपये लेके जा रहे हो, प्रॉफिट हुआ है बीस हजार रुपये, कैसे दे दूंगे। हमने कहा ठीक है, देखो इसका इलाज हमारे पास है, Partnership डीड ने कुछ नहीं कहा है, आपको ऐसे केस में निकालना पड़ता है इंटरेस्ट, दोनों के कैपिटल का इंटरेस्ट का रेशियो क्या है। देखो यहां पर तीस हजार है, यहां पर बीस हजार है, तो दोनों के इंटरेस्ट का रेशियो कितना हो जाएगा, थ्री रेशियो टू। कहने का मतलब चार जीरो यहां से गई, चार जीरो यहां से गई, ठीक है। मेरे को बताओ प्रॉफिट कितने का हुआ है, बीस हजार का हुआ है। ये किसका है, ए का है, ये किसका है, डी का। आपको किसका इंटरेस्ट निकालना है, डी का निकालना है। आप कह दो कि बीस हजार का प्रॉफिट था, शेयर कितना है दो बाय पांच, ये चार से कट गया, आठ हजार उत्तर आ गया। आठ हजार क्या आ गया भैया, उत्तर आ गया। Option number B is the right answer of this question, ठीक है। अगला क्वेश्चन सेम है, वीडियो को पोस्ट करके बनाने की कोशिश करना, हम सॉल्यूशन कराते हैं। कह रहे हैं एम एंड के दो पार्टनर हैं, दो रेशियो तीन इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, फिक्स कैपिटल एम की दस लाख रुपए है, के की पांच लाख रुपए है, interest on capital again ten percent per annum है, प्रॉफिट ऑफ द फर्म कह रहे हैं साठ हजार रुपया है, के की कैपिटल पे इंटरेस्ट कितना बनेगा, क्वेश्चन ये पूछना आपसे चाह रहा है। This is very easy question but the most important concept and you will probably see this question in your board term one examination. मैं इस बात को लिख कर दे सकता हूं, लगभग आने के चांसेस हैं। दो हज़ार उन्नीस के बीस में ये आया है बोर्ड एग्जामिनेशन में, आपको जो रिसेंटली सैंपल पेपर आए उसमें भी कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। मेरे को बताओ इंटरेस्ट ऑन एम की कैपिटल पे, एम कैपिटल कितना, आप हो गए भैया दस लाख की कैपिटल थी, दस परसेंट के हिसाब से कितना बन गया, एक लाख रुपए इंटरेस्ट बन गया। इंटरेस्ट ऑन के की कैपिटल पे कितना बनेगा, वेरी इजी, आप कह दो कि पाँच लाख पे भैया टेन परसेंट कितने का हो गया, पचास हजार का हो गया। आप कहोगे टोटल इंटरेस्ट कितना बना भैया, अरे दुष्टो बता दो क्या बना, आप कह दो कि डेढ़ लाख रुपया बन गया। कितना बन गया, डेढ़ लाख बन गया। पर फर्म ने हाथ जोड़ लिए, फर्म ने कहा अरे भैया गरीब हो क्या, हम हमारे पास सिर्फ साठ हजार रुपया है, आप तो डेढ़ लाख रुपए मांग रहे हो, कैसे दे दे। हमने कहा इसका सोल्यूशन हमारे पास है, आप कहोगे भैया जब ऐसी सिचुएशन आती है आपको क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्ट का, इंटरेस्ट का रेशियो निकालना पड़ेगा। आप कहोगे इसका एक लाख रुपए, इसका पचास हजार रुपए, कहने का मतलब इनके इंटरेस्ट का रेशियो कितना आ गया, आप कह दोगे टू रेशियो वन आ गया। ये किसका है रेशियो, एम का है, ये किसका है, के का है। आपको क्वेश्चन के हिसाब से किसकी कैपिटल का इंटरेस्ट निकालना है, के की कैपिटल का इंटरेस्ट निकालना है। तो के का शेयर कितना है, वन बाई थ्री, किसमें, साठ हजार रुपया में, साठ हजार के प्रॉफिट में काट दो कितना हो जाएगा, बीस हजार रुपये is the right answer, option number A. Screenshot आप इसका ले सकते हो। That's all for today, I will see you in the next part, that is part third. कल मुलाकात होगी, यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। Till then take care, good bye.